ओम शांति। 16 March 2024 की मुरली। आज की मुरली है, याद को स्थायी कैसे बनाएं। बाबा से करंट लेना, सर्च लाइट देना, जैसे ब्रह्मा बाबा देते थे, और ज्ञान और योग की सब्जेक्ट का आपसी भेद, साथ ही स्वदर्शन चक्रधारी बनने का वरदान। बाबा के इन अनमोल ज्ञान रत्नों को हम जीवन में जमा कर लें, अपना खजाना बना लें। इसके लिए एकाग्रता से योग युक्त होकर मुरली सुनना होता है, जिससे हर ज्ञान की बात जीवन की धारणा बन जाए। तो चलिए हम चलें भीतर की ओर, अंतर्मुख हो आत्म ज्योति का दर्शन करते हैं, याद दिलाते हैं अपने को, मैं एक अमर ज्योति बिंदु आत्मा हूँ, देह के भीतर हूँ, इसको जीवन दे रही हूँ। मैं भिन्न शक्ति हूँ, इससे निकल जाऊं तो भी जीवित हूँ, लेकिन मेरे बिना शरीर मर जाता है। मैं मूल ऊर्जावान शक्ति हूँ, आत्मा। मैं परमात्मा की संतान हूँ। वो मेरे पिता महाज्योति बिंदु हैं, ब्रह्मलोक निवासी हैं और सृष्टि पर अवतरित होते हैं मुझे पावन बनाकर वापस ले जाने के लिए। अब मैं आत्मा अंतर्दृष्टि से देखती हूँ कि वो आप पधारे हैं ब्रह्मा के मस्तक में, उनके मुखारविंद से ज्ञानवाणी उच्चारण करते हैं मेरी ओर देखते हुए। आज शिव बाबा बोले, मीठे बच्चे, ज्ञान के डिपार्टमेंट अलग है, योग की अलग है। योग से आत्मा सतो प्रधान बनती है, और योग के लिए एकांत की ज़रूरत है। आज मुरली के बीच में भी बाबा ने स्पष्ट किया है कि ज्ञान से पाप नाश नहीं होते, समझ बढ़ती है, लेकिन एकाग्र हो बाबा को एकांत में याद करें, उससे आत्मबल बढ़ता है और आत्मा सतो प्रधान हो जाती है। फिर बाबा इस याद को स्थायी बनाने की विधि समझा रहे हैं कि बच्चे तुम्हारे पास जो कुछ भी है उसे भूल जाओ, ये शरीर भी याद ना रहे, सब ईश्वरीय सेवा में लगा दो। जो भी गुण, शक्तियाँ, खजाने, एसेट्स, सोचना है ये जन कल्याण के लिए हैं। यही है मेहनत। इस मेरेपन से बुद्धि निकालना, भूल जाना, ये मेहनत करनी है। इस कुर्बानी से याद स्थायी रह सकती है। तुम बच्चे प्यार से बाप को याद करेंगे तो याद से याद मिलेगी। बाबा भी करंट देंगे, करंट से आयु बढ़ती है, आत्मा एवर हेल्दी बन सकती है, विकारों के रोग से मुक्त, प्योर। तो इसलिए स्थायी याद में रहने की विधि को एकदम कंठ कर लेना चाहिए। जो है सब भूलना है शरीर सहित, और विश्व कल्याण के कार्य में लगाना है, ये कुर्बानी करनी है। फिर याद से बाबा की याद मिलती, करंट मिलती, आयु बढ़ती है। ऐसा एवर हेल्दी बन जाना है। फिर बाबा इन दोनों सब्जेक्ट्स की समझ दे रहे हैं, ज्ञान क्या, योग क्या। तो बाप के पास योग और ज्ञान का बहुत बड़ा खजाना है जो आकर तुम बच्चों को देते हैं। योग और ज्ञान दो चीजें हैं। ज्ञान तो सहज है, उसमें माया के विघ्न नहीं पड़ते हैं। ऐसे नहीं कि ज्ञान बहुत है इसका मतलब याद करते हैं, नहीं, मुख्य है याद, जिसमें माया के विघ्न पड़ते हैं, क्योंकि माया समझती है ये बाप को याद करेंगे तो मुझे छोड़ देंगे।
इसलिए बाबा भी बार बार कहते हैं मन मना भव, मुझे याद करो ताकि माया से छूट जाओ। ऐसे भी नहीं कि सिर्फ एक जगह बैठ याद करना है, चलते फिरते भोजन खाते भी बाप को याद करो। बाप की याद से बुद्धि सोने का बर्तन बन जाती है, यानी शुद्ध ऐसी बनती है जो रिसेप्टिविटी बढ़ जाए, ज्ञान रिटेन होने लग जाए। और ज्ञान धन धारण होता है तो आत्मा सतो प्रधान बन जाती है। याद के बिगर सतो प्रधान बनना असंभव है। तो हमने दोनों सब्जेक्ट के बारे में समझा। फिर बाबा करंट लेने की विधि बता रहे हैं। जो बच्चे बाप को अच्छी रीति बहुत याद करते हैं उनको करंट जास्ती मिलती है। अच्छी रीति बहुत याद करके करंट लेना, क्योंकि बाप को खींचते हैं, याद से याद मिलती है, कायदा है। दुनियावी रीति से भी कहते हैं ना कि दिल को दिल से राह होती है, तो हम बाबा को याद करेंगे, बाबा हमको याद करेंगे। बच्चे ही सारा दिन बाप को याद नहीं करते तो बाप भी याद नहीं करेंगे। पिछाड़ी में आने वाले जो ऊंच पद पाते हैं उसका आधार भी याद है, उन्हें बाप की बहुत याद रहती है, इसलिए ऑटोमेटिकली कशिश करते हैं। आत्मा को अंदर आता है कि मैं बाबा को याद करती हूँ तो याद एकदम भरपूर कर देती है। याद से आयु बढ़ती है, एवर हेल्दी बनते हैं। याद में इतनी ताकत है जो सारे विश्व को पवित्र बना देते हैं। तो क्यों नहीं हम बाबा को याद करके ऐसा करंट लें जो बाबा को हमारी कशिश होती रहे, भरपूर हो जाएं। फिर बाबा ईश्वरीय पढ़ाई के लिए कह रहे हैं, मैं तुम बच्चों को जो गुह्य ते गुह्य बातें सुनाता हूँ उस पर विचार सागर मंथन करो, चर्निंग करो, परंतु इसके लिए फुर्सत चाहिए, शांति चाहिए। तुम नई नई पॉइंट्स नोट करो और फिर भाषण के समय रिवाइज करो, नहीं तो भाषण के बाद याद आएगा ये पॉइंट्स अगर समझाते तो बुद्धि में ठीक बैठ जाती। तुम सब नंबरवार ज्ञान के स्पीकर हो।
बाबा की बात अलग है, क्योंकि बाप दादा ब्रह्मा बाबा में शिव बाबा दोनों इकट्ठे हैं। मम्मा सबसे अच्छा समझाती थी, हमें भी मम्मा बाबा की तरह ज्ञान के पॉइंट्स की गहराई में जाकर नोट करके फिर उसको दूसरों की सेवा में यूज़ करना है। फिर बाबा सेवा की अन्य विधि, मनसा सेवा, सर्च लाइट देना, उसके लिए बता रहे हैं, समझो कोई अच्छी सर्विस करने वाला बच्चा है, उनको करंट देनी है, मदद करनी है, तो कैसे करो? उसके लिए बाबा ने समझाया, तुम्हें बाप को याद करना है, फिर खुद को भी आत्मा समझ कुछ न कुछ उनकी आत्मा को भी याद करना है। ये जैसे सर्च लाइट देना होता है, आत्मा को याद कर सर्च लाइट देनी होती है। तो बाप कहते हैं दूसरे को करंट देना है तो फिर रात्रि को भी जागो, यानी एक्स्ट्रा टाइम लगाओ, बाबा का करंट अपने में भर के फिर फील करना है कि दूसरे शरीर के अंदर फलानी आत्मा को वो करंट जा रहा है। इसके लिए ब्रह्मा बाबा का अनुभव भी शिव बाबा बताते कि कैसे ब्रह्मा बाबा लक्ष्मी नारायण की पूजा करते थे, गीता पढ़ते थे, कभी शिव का दर्शन करने मंदिर में नहीं गए। बाबा ने जब प्रवेश किया तो साक्षात्कार हुआ और सब कुछ छूट गया, भक्ति की बातें भी उड़ गई, रचता और रचना के आदि मध्य अंत की knowledge बुद्धि में आ गई। फिर ब्रह्मा बाबा कैसे सेवा करते? कोई सर्विसेबल बीमार है तो तरस पड़ता है, क्योंकि बाप का love बच्चों पर जाती है। ऐसे बच्चों की याद बाप को खींचती है तो नींद फिट जाती है। ये फुरना लग जाता है फलाने को करंट देनी है। तो बाबा का धंधा ही है बच्चों को सर्च लाइट देना। जब बहुत सर्च लाइट देनी होती है तो भी बाप को बहुत याद करता हूँ, तो बाप भी सर्च लाइट देते हैं। फिर इसको कृपा कहो, आशीर्वाद कहो, कुछ भी कहो, रात को जाग कर भी उनकी आत्मा को याद करेंगे, क्योंकि उनको power की दरकार है। परंतु ध्यान रहे, बाबा ने कहा ऐसा कोई अनन्य सर्विसेबल योग्य बच्चा है उसके लिए ऐसी मेहनत कर सकते हैं।
फिर बाबा सेवा के लिए कह रहे हैं, बच्चे इस समय सब रोगी हैं, तुम बोलो आप जो घड़ी घड़ी बीमार पड़ते हो तो हम आपको ऐसी संजीवनी बूटी देंगे जो तुम कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। यहाँ कोई धूल संजीवनी बूटी नहीं है, लेकिन ये ज्ञान की समझ और योग की विधि है। तो उनको बता सकते हैं ये ऐसी संजीवनी बूटी है जो हमारी शारीरिक बीमारियों को भी कम करती है और जितनी होती है वो महसूस नहीं होती, परंतु अगर ये ज्ञान योग की दवाई अच्छी तरह काम में लाएंगे तो, क्योंकि सब सर्जनों से भी बड़ा अविनाशी सर्जन शिव बाबा है जो तुम्हें ऐसी दवाई देंगे जो तुम 21 पीढ़ी सतयुग त्रेता तक बीमार नहीं पड़ेंगे। आत्मा इतनी पावरफुल, योग्य और विकार मुक्त हो जाती है जो फिर देह भी जन्म जन्मांतर निरोगी मिलती है। तुम ऐसे सबको समझाते रहो तो मनुष्य वंडर खाएंगे। तो ऐसा सेवा का कार्य हमको करना है जो सबको निरोग कैसे बनते हैं उसकी विधि समझ आ जाए और उसको अपना लें। अब चलिए बाबा से वरदान लेते हैं। सतगुरु वरदान देते हैं, अपनी शक्ति साथ देते हैं, उनका महान संकल्प हमको मिलता है। अगर हम आज्ञाकारी होकर हाँ जी कर दें तो वह जीवन में उतर आता है। चलिए मन बुद्धि से एकाग्र हो बाबा की ओर देखें। बाबा का दैदीप्यमान ज्योति स्वरूप, ब्रह्मा के नयनों से बरसता उनका नूर, उनके मुखारविंद से उच्चारित होता वरदान। बच्चे स्वदर्शन चक्र द्वारा माया के सब चक्रों को समाप्त करने वाले माया जीत भव।
अपने आप को जानना अर्थात स्व का दर्शन होना और चक्र का ज्ञान जानना अर्थात स्वदर्शन चक्रधारी बनना। तो स्व का दर्शन पूरे चक्र में करना, ये है स्वदर्शन चक्र को धारण कर लेना। तो जब स्वदर्शन चक्रधारी बनते हो तो अनेक माया के चक्र समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि अपना ब्रॉडर रोल पूरे नाटक का समझ आ जाता है। तो माया की तेरे मेरे अपने पराये की उलझनों का चक्र कट जाता है। देहभान का चक्र, संबंध का चक्र, समस्याओं का चक्र, माया के अनेक चक्र हैं। तिरसठ जन्म इन्हीं अनेक चक्रों में फंसते रहे। अब स्वदर्शन चक्रधारी बनने से माया जीत बन गए। स्वदर्शन चक्रधारी बनना अर्थात ज्ञान योग के पंखों से उड़ती कला में जाना। तो हम दिन भर अपने इस चक्र फिराने के अभ्यास को अवश्य करते रहें और उड़ती कला की ओर चलें। स्लोगन, विदेही स्थिति में रहो तो परिस्थितियां सहज पार हो जाएंगी। आज की मुरली से होमवर्क लेते हैं कि हमें चलते फिरते भोजन खाते देही अभिमानी हो बाप को याद करने की मेहनत करनी है, पूरा अटेंशन में रहना है और बाबा से सर्च लाइट लेने के लिए सवेरे सवेरे उठ बाप की याद में बैठना है और इस अंतिम जन्म में देह सहित अपना सब कुछ ईश्वरीय सेवा में सफल करना है। रात्रि को जाग कर भी करंट देकर मददगार बनने की सेवा करनी है और कम से कम एक दिन में बारह बार स्वदर्शन चक्र फिराने का अभ्यास करना है। ऐसी एकाग्रता बढ़ाएं जो अपने को देह से न्यारा विदेही स्वरूप में स्थित करें, जिससे सब परिस्थितियां पार हो जाएं। ओम शांति।